Hello and welcome to myawsomeguide channel. इस वीडियो में हम लोग Workbook और Worksheet नाम का जो दो कॉन्सेप्ट आता है MS Excel में, तो हम उसको जानेंगे। ये दोनों कॉन्सेप्ट होते क्या हैं, इसे हम अच्छे से समझेंगे। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हम सबसे पहले हम अपने MS Excel software में आ जाते हैं। यहाँ पे आपको कुछ इंटरफेस दिख पा रहा होगा, जिसमें आपको यहाँ पे कुछ ग्रिड्स या फिर आप बोल सकते हैं सेल आपको दिख रहे हैं। ये हमारा क्या है, MS Excel का एक सॉफ्टवेयर, जिसको आप ओपन करने पे सबसे पहले आपको ऐसा देखने को मिलता है। आप आएंगे तो यहाँ पे आपको एक बॉटम में एक शीट वन करके आपको एक टेक्स्ट दिखता है, या फिर आप बोलिएगा आपको एक मेनू दिखता है, आप ऐसे बोल सकते हैं। हम इसे टैब भी बोल सकते हैं। तो यहाँ पे आपको एक टैब दिख रहा होगा जो कि शीट वन है। आप इस पे आइएगा तो आपको ये इस पे दिखेगा। मान लीजिए यहाँ पे प्लस है तो आप प्लस पे आइएगा तो आपको एक होवर में दिखेगा न्यू शीट। आप इस पे क्लिक कीजिएगा तो हमारा क्या होगा, एक नया शीट बन जाएगा। आप ऐसे ही आप प्लस पे आएंगे और एक बार और क्लिक करेंगे तो हमारे तीसरा शीट बन जाएगा। फिर ऐसे आएंगे तो हम चौथा, मतलब हमको जितना बनाना है हम यहाँ पे बना सकते हैं शीट। तो आपको यहाँ पे समझ में आ रहा होगा जो एक सिंगल पेज होता है उसे हम बोलते हैं हमारा Worksheet. लेकिन हम एक साथ बोल सकते हैं बहुत सारे Worksheet को मिला, मल्टीपल Worksheet को हम ब-, मिला देंगे तो हमारा क्या जा-, बन जाता है Workbook. मतलब हमारे कलेक्शन ऑफ Worksheet जो हम एक जगह स्टोर करके रखते हैं वो हमारा क्या हो जाता है, Workbook. और हम एक सिंगल शीट पे आ जाते हैं तो हमारा क्या होगा, ये Worksheet. यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे आपका हमारा ये क्या है, शीट वन शीट टू। ऐसा नहीं है जो आप ये शीट वन शीट टू, ये हमारा बाय डिफॉल्ट नेम है। अगर हम चाहेंगे तो यहाँ पे हमारा शीट का नाम चेंज कर सकते हैं। जैसे हमारा बुक होता है, बुक में हम लिखते हैं ये हमारा साइंस का बुक है और यहाँ पे अलग-अलग चैप्टर्स है, तो आप चैप्टर का अलग-अलग नाम लिखते हैं। वैसे आप क्या कर सकते हैं, हमारा एक मान लीजिए ये एक साइंस का बुक है और अगर आप चाहेंगे तो हर चैप्टर का नाम लिख सकते हैं। आप सिंपल से आप यहाँ पे आइए, आप अपने शीट पे आएंगे और यहाँ पे आप डबल क्लिक करेंगे तो ये हाईलाइट हो जाएगा टेक्स्ट। मान लीजिए हमारे चैप्टर वन है तो यहाँ पे हम लिख देते हैं फर्स्ट शीट, ठीक है। यहाँ पे आप लिख दीजिएगा फर्स्ट शीट। तो यहाँ आप देख पा रहे होंगे ये हमारा क्या हो गया, फर्स्ट शीट हो गया। ऐसे ही हम आएंगे सेकेंड शीट पे। अगर हम चाहेंगे सेकेंड शीट का नाम चेंज करना तो यहाँ पे हम लिख देंगे सेकेंड शीट। तो आप ऐसे क्या कर सकते हैं, रीनेम कर सकते हैं, अपने शीट का नाम डाल सकते हैं। यहाँ पे आप मल्टीपल शीट बना सकते हैं। जैसे आप यहाँ पे आप प्लस कीजिए शीट फाइव हो गया, ऐसा मल्टीपल बना सकते हैं। उसके बाद होता है क्या, जो हमारा शीट है ना, हम कभी-कभी चाहेंगे जो हमारा ये शीट है ना आ, लास्ट में होना चाहिए, तो तब सिंपल से इसको क्या कीजिएगा, डबल क्लिक करेंगे और यहाँ पे देखिए आपको एक आइकन दिख रहा है ये वाला। अब इसको सिंपल सा ड्रैग कीजिए, कहाँ रखना है आप सिंपल से यहाँ कीजिएगा तो हमारा क्या हो गया, शीट इधर से सेकंड पोजीशन से क्या आ गया, फोर्थ पोजीशन पे आ गया। आप ऐसे कर सकते हैं। अगर आप चाहेंगे इस शीट को डिलीट करना तो सिंपल से क्या कीजिएगा, उस पर राइट क्लिक कीजिएगा। राइट क्लिक करने के बाद क्या कर सकते हैं, यहाँ से आपको दिख रहा होगा डिलीट बटन। आप सिंपल डिलीट पर क्लिक कीजिएगा तो आपका क्या हो जाएगा, डिलीट हो जाएगा। अगर आपको यहाँ पे देखें एक ऑप्शन, अगर आप इस पर डबल क्लिक करते तो आपको रीनेम का ऑप्शन आ रहा है। अगर आपको रीनेम का ऑप्शन नहीं आ रहा है, डबल क्लिक करने में नहीं हो रहा, तो आप सिंपल सा राइट क्लिक कीजिए, आपको यहाँ पे क्या आ रहा है, रीनेम आ रहा है। आप रीनेम करके भी यहाँ क्या कर सकते हैं, मान लीजिए हम इसको लिखते हैं लास्ट शीट, तो हमारा क्या हो गया, लास्ट शीट।
अब मान लीजिए आपको यहाँ पे बहुत सारे क्या क्या शीट बना लिए। अब होता क्या है, जो बहुत सारे शीट बना लिए तो आपको मूव करने में दिक्कत होता है। तो मूव करने के लिए दिक्कत होता है। मान लीजिए हमारा लास्ट शीट है, हम इसको हम लास्ट में रखना चाहते हैं तो सिंपल से आप ड्रैग करके भी यहाँ से यहाँ रख सकते हैं, बट हम नहीं चाहते। ये हमारा एक ऑप्शन हमको ये MS Excel प्रोवाइड करता है, फंक्शनैलिटी बोलिए। अगर आप चाह रहे हैं जो हमारा जो ये लास्ट शीट है वो हमेशा लास्ट में रहे, तो आप क्या कीजिएगा, इस पर आप राइट क्लिक कीजिएगा। राइट क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन दिखेगा मूव और कॉपी। आप सिंपल मूव कीजिएगा। मूव करने के बाद आपको यहाँ पे जितने शीट है वो आपको देख पा रहा होगा। आप सिंपल क्या कीजिएगा, यहाँ पे मूव टू एंड कर दीजिए। मूव टू एंड करने के बाद आप ओके कीजिएगा तो आपको देखिए आपका जो शीट हो गया वो लास्ट में आ गया। अगर मान लीजिए अगर ऐसा नहीं करना और ऑप्शन हमको मिलता है, अगर आप चाहेंगे दूसरे तीसरे नंबर पे आ जाए, किस, किसी से आपको एक्सचेंज हो जाए तो आप यहाँ से भी कर सकते हैं इस टाइप से। ओके कीजिएगा, आपका हो जाएगा। अब मान लीजिए होता है क्या है, जो, अ, कुछ कुछ लोग होते हैं जो, अ, कलरफुल हर चीज़ को चाहते हैं, तो यहाँ पे होता क्या है, जो अगर आप फर्स्ट शीट का कलर चेंज करना चाहते हो, आप सिंपल सा यहाँ पे राइट क्लिक करने के बाद आइएगा तो आपको यहाँ टैब कलर नजर आएगा, तो आप यहाँ पे आप उसका कलर चूज कर सकते हैं। सिंपल ही आप यहाँ पे अलग आइए, नेक्स्ट पे सेम प्रोसेस आप दोहराइएगा तो आपको क्या होगा, आपके टैब्स के कलर चेंज हो जाएंगे। तो उम्मीद है आप लोग को ये समझ पा-, अ, समझ में आया होगा ये, अ, Worksheet और Workbook के कॉन्सेप्ट। अगर आप, अ, टेक्निकल डेफिनेशन पे आ रहे हैं तो आप सिंपल से आप क्रोम पे आइए। क्रोम पे आने के बाद आपको यहाँ देख पा रहा होगा डिफरेंस Workbook और Worksheet में। यहाँ पे आपको एक डेफिनेशन दिया गया, a workbook is a single spreadsheet but a workbook is a collection of spreadsheets in a single file. Single file में जो होते हैं spreadsheets तो या फिर कलेक्शन बोल सकते हैं, उसको बोलते हैं वर्क। एक डायग्राम है जो कि आप देख पा रहे होंगे, यहाँ पे Worksheets है, एक सिंगल शीट है पेपर का जिसको आप बोल सकते हैं Worksheet. अगर हम इस सबको कंबाइन कर दें Workbook हो जाएगा। तो उम्मीद है आप लोग को ये कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा Workbook और Worksheet का, और उम्मीद है आप लोग आगे कंफ्यूज नहीं होंगे Worksheet और Workbook को लेकर के। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इस वीडियो को Like करना ना भूलें और अपने दोस्तों के साथ Share कीजिए ताकि वो लोग भी MS Excel, अ, बेसिक से लेकर एडवांस तक सीख सकें और इस जर्नी को एंजॉय कर सकते हैं।